ठीक एक साल पहले प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने फिट इंडिया अभियान को जनांदोलन का रूप दिया स्वस्त वेक्ति, स्वस्त परिवार और स्वस्त समाण यही नए भारत को स्रेश्ट भारत बनाने का रास्ता है डिजिटल माध्यम के जरीए फिट इंडिया अभियान देश के कोने कोने तक पहुँच रहा है पिछले एक साल में तकरीबन दो करोड लोगों ने फिट इंडिया वेब साइट से फिटनेस के सरलमुस्के सीखे कहते हैं शुरुवात सही हो तो उसका प्रभाव भी असरदार होता है आज डेल लाग से भी ज्यादा स्कूल फिट इंडिया सर्टिफाइड है स्कूल्स ने ये वादा किया है कि अब वो एक पीरियेड स्पोर्ट्स और फिटनेस के लिए रखेंगे और ये तो अभी शुरुवात है फिट इंडिया अभियान ने करोणों लोगों के मन में फिटनेस के प्रती रुची जगाई है तभी तो स्वस्त भारत से स्वच्छ भारत जुड़ गया और शुरू हुआ एक नया अनोखा अभियान प्लॉगिंग वाता वरण स्वच्छ रखेंगे तो स्वास्थ भी साथ रहेगा प्लॉगिंग से ये दोनों मुम्किन है एक तीर से दो निशाने फिट इंडिया स्कूल वीक ने फिटनेस को अपनाने का एक मज़ेदार जरिया दिखाया है फिट इंडिया के साथ आम आदमी जुड़ता गया फिटनेस का कारवां बनता गया फिट इंडिया साइकलोग्थॉन ने इस अभियान को एक नई गती दी अब फिटनेस की सरल भाषा पूरा देश समझने लगा है फिटनेस में कोई भेदभाव नहीं कोई भी कहीं भी कभी भी रह सकता है फिट फिटनेस के इस जनान दोलन में भारत की नारी है सब से आगे फिट इंडिया मार्श फॉविमेन के दौरान नारी स्वास्थे पर खास बल दिया गया कोरोना के खिलाफ महा संग्राम में फिट इंडिया ने कई कदम उठाए फिट इंडिया लॉगडाउन सीरीज ने बच्चों और परिवारों को घर बैठे एक्टिव और फिट रहना सिखाया फिट इंडिया ने एक भारत श्रेष्ट भारत के साथ इंडिजिनस स्पोर्ट्स ऑफ इंडिया सीरीज बनाई इस सीरीज से लोगों ने हमारे परमपरागत खेलों के बारे में जानकारी प्राप्त की फिट इंडिया योगा डे के दिन खेल राज्य मंत्री श्री किरन रिजीजु के नित्रत्व में शिल्पा शेट्टी, मैरी कौंग और अंजुम मौध गिल ने मिलकर योगा के बेनिफिट्स को घर घर पहुँचाया फिट इंडिया टॉक्स में भारत के कई जाने माने खिलाडियों ने स्पोर्ट्स को फिटनेस से जोड़ा और अपने तजुर्बे को लोगों के साथ बाटा फिट इंडिया फ्रीडम रन से नया भारत एक नई आजादी की तरफ बढ़ रहा है आलसी पन से आजादी, रोगों से आजादी, करोडों देशवासी खुद से मुकाबला कर रहे हैं फिटनेस की और बढ़ रहे हैं फिट इंडिया ने भारत को आग्म निर्भर बनना सिखाया घर बैठे अनुशासन बनाना सिखाया रोग को निरोग में बदलने की शक्ती और युक्ती दोनों फिटनेस में है आज फिटनेस बन रहा है नए भारत का नया मंत्र फिटनेस के जनांदोलन से जाग उठा है नया भारत फिट इंडिया से जुड रहा है नया भारत एक साथ एक साथ फिट इंडिया बे मिसा चलिए साथ बढ़ें एक और साथ फिटनेस की बनें बड़ी मिसा